शिक्षार्थियों और दर्शकों, नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान की ओर से मैं विवेक सिंह आज आपका इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। शिक्षार्थियों, यह कार्यक्रम उच्चतर माध्यमिक स्तर पर भूगोल विषय के अंतर्गत है और जिस महत्वपूर्ण बिंदु पर हम बात करेंगे वह है हमारे संसाधन यानी अवर रिसोर्सेज। अब हम बात करते हैं मात्स्यिकी की। मात्स्यिकी यानी फिशरीज। भारत में मात्स्यिकी के लिए एक विशाल संभावनाएँ उपलब्ध हैं क्योंकि एक विशाल जलराशि भारत के चारों ओर है। यानी अगर हम बात करें भारत के तीन हिस्सों में फैले हिंद महासागर, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी की, तो एक विशाल जल राशि हमारे आसपास है। उसके अलावा चूँकि एक बहुत बड़े क्षेत्रीय विस्तार के साथ अगर हम देखें कि भारत का विस्तार है, जैसे लगभग 2900 से भी ज़्यादा किलोमीटर, 2900 या 2300 किलोमीटर का जो विस्तार है भारत का उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम में, तो इतने बड़े विशाल क्षेत्र में बहुत सारी जलराशियां हैं, चाहे चाहे वो झीलें हों, चाहे वो नदियां हों या दूसरे जो तालाब हैं। तो तात्पर्य यह है कि भारत में एक तरफ सागर की एक विशाल जलराशि है, दूसरी तरफ जो अंतःस्तरीय क्षेत्र हैं यानी भारत के आंतरिक भागों में भी हमें नदियों और जलाशय के रूप में विशाल जलराशियाँ मिलती हैं। तो एक तो हो गया आधार का। आधार क्या है? यही नदियाँ, झीलें और समुद्र हैं। दूसरा है कि इनमें भोजन की भी पर्याप्त उपलब्धता है, यानी अगर वहाँ पर मछलियाँ पाली जाएँ या जो उपलब्ध हैं उनको पर्याप्त मात्रा में भोजन मिलता है। साथ ही सागरी धाराएँ भी इसके लिए अनुकूल हैं और चूँकि एक लंबे समय से भारत में मात्स्यिकी की जा रही है तो कुशल मछुआरे भी इसके लिए उपलब्ध हैं। तो इन सब कारणों से भारत में मात्स्यिकी के लिए एक विशाल संभावनाएँ हम देखते हैं। तो अगर इतनी संभावनाएँ हैं तो फिर इसका विकास कैसे हुआ है? भारत में अगर हम मात्स्यिकी की बात करें तो लगभग चार तरह की मात्स्यिकी भारत में देखी जा सकती है। अंतःस्थलीय मात्स्यिकी यानी झीलों, नदियों और जलाशयों में, भारत के आंतरिक क्षेत्रों में क्षेत्रों में जो हम पालन करते हैं, इनका पालन भी किया जाता है और जो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध हैं उनको भी हम पकड़ते हैं। दूसरी तरफ है सागरीय मात्स्यिकी जो कि सागर और महासागरों में होती है। इनमें प्राकृतिक रूप से जो मछलियाँ मिलती हैं उनको बड़ी नावों के द्वारा हम इनका इनको पकड़ा जाता है और इनको फिर लाया जाता है और देन इनको भारत में भी प्रयोग करते हैं और इनका एक्सपोर्ट भी करते हैं। इसके अलावा एस्चुरी क्षेत्र में हम एस्चुरी मात्स्यिकी करते हैं और पेरल मात्स्यिकी। तो ये चार प्रमुख प्रकार हैं भारत में मात्स्यिकी के। अब इतनी अपार संभावनाओं के साथ साथ एक और भी विशेषता है कि भारत में 1800 से भी ज़्यादा प्रजातियाँ मछलियों की पाई जाती हैं, जो ये दिखाती हैं कि कैसे वन जीवन के जैसे ही जल जीवन में भी हमें डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं सागरी मात्स्यिकी की। भारत में मात्स्यिकी के क्षेत्र में अगर हम कुल हिस्सेदारी देखें तो लगभग तिरसठ प्रतिशत हिस्सा सागरी मात्स्यिकी यानी मरीन फिशरीज का है। इसमें जो प्रमुख मछलियाँ मिलती हैं वो साइराइन है, मैकरेल है, प्रॉन है, क्लूपियोइडस है और सिल्वर पेरीज है। ये प्रमुख है। इसके अलावा और भी मछलियाँ पाई जाती हैं। भारत में सागरी मात्स्यिकी को देखें तो ये इसका एक बड़ा हिस्सा यंत्रीकृत है, यानी हम मशीनों का भी प्रयोग करते हैं, बड़े-बड़े ऐसी नावों का प्रयोग करते हैं जहाँ पर कि मशीनें और उनकी प्रोसेसिंग की फैसिलिटी है, उनको संरक्षित करने की सुविधा है। उसके अलावा जो पुरातन रूप से भी नावें चलती आ रही हैं वो भी प्रयोग की जाती हैं। तो तटवर्ती क्षेत्र में एक बड़ा व्यापार का ये माध्यम है। अब दूसरा जो इसके प्रकार है वो है अंतःस्थलीय मात्स्यिकी का, जिसका हिस्सा कुल मात्स्यिकी में सैंतीस प्रतिशत है। अगर हम प्रमुख मछलियों की बात करें तो कतला, रोहिता, कालाबासिल, मृंगल और कार्प मछलियां हैं जो कि अंतःस्थलीय मात्स्यिकी में पाई जाती हैं। और अपने आसपास आप देख सकते हैं, शायद इन नामों से भी आप परिचित हों कि आपके आसपास की जलराशियां हैं, जो नदियां हैं, झीलें हैं, वहाँ पर निश्चित रूप से ये मछलियां, इनमें से किसी का भी आपने नाम सुना हो, हो सकता है इसके अलावा भी कुछ मछलियाँ आप जानते हों। इनका अगर हम वितरण देखें तो उसमें एक ज़रूर भिन्नता है। सागरी मात्स्यिकी जो कि तटवर्ती हिस्सों में होती है, तो अतः इनका जो संतानवे प्रतिशत हिस्सा जो है वो केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और गुजरात में है। लेकिन ऐसा ही बस नहीं है कि यहाँ पर केवल सागरी मात्स्यिकी का भी संकेंद्रण है, लगभग इन्हीं राज्यों में सतहत्तर प्रतिशत हिस्सा अंतःस्थलीय मात्स्यिकी का भी पाया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि कैसे भारत के तटवर्ती राज्यों में कितना ज़्यादा संकेंद्रण है। कारण यह है कि एक तो तटवर्ती क्षेत्र हैं, दूसरा वहाँ पर वर्षा जल की उपलब्धता प्रचुर है और इसी कारण वहाँ जल पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होता है। जैसे हम बात करते हैं पशुधन में हमने श्वेत क्रांति की बात की, दूध क्रांति की बात की, वैसे ही फिशरीज के क्षेत्र में हम ब्लू रिवॉल्यूशन की बात करते हैं, यानी नीली क्रांति की बात करते हैं। और नीली क्रांति मुख्य रूप से अंतःस्थलीय मात्स्यिकी को भी, को भी बढ़ाने का प्रयास करती है। बहुत सारे भारतीय राज्य ऐसे हैं, विशेष रूप से अगर हम मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड जैसे राज्यों को देखें, जहां और उत्तर प्रदेश भी, जहां इन राज्यों में मात्स्यिकी की संभावनाएँ हैं क्योंकि बड़े-बड़े जलाशय और नदियाँ हैं। यही कारण है कि विशेष रूप से इनके अलावा भी कुछ और राज्य हैं जहाँ पर अंतर्स्थलीय मात्स्यिकी को बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। ब्लू रेवोल्यूशन के द्वारा बहुत सारे योजनाएँ, स्कीम्स लाई गई हैं लोगों को इसके लिए प्रोत्साहित करने की और इस उत्पादन को बढ़ाने की। तो हम बात कर रहे थे अभी तक जैविक संसाधनों की। आइए अब चलते हैं हम अजैविक संसाधनों की ओर। अगर भारत में अजैविक संसाधनों की बात करें तो सबसे जो प्रमुख संसाधन है वो है भूमि संसाधन। बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हमारा राष्ट्र दुनिया का सातवां बड़ा राष्ट्र है। तो एक इतनी बड़ी विशाल भूमि ही एक संसाधन है। वास्तव में भूमि सभी संसाधनों का आधार है। अगर आप जैविक संसाधनों की बात करेंगे तो वो इस भूमि पर ही आधारित हैं। खनिज संसाधनों की बात करेंगे वो भी भूमि के अंतर्गत है, या हम किसी भी भौगोलिक रूप की बात करें, किसी भी आर्थिक गतिविधि की बात करें, उसका आधार ये भूमि संसाधन ही है। इसीलिए महत्वपूर्ण है और एक विशाल राष्ट्र होने के कारण हम इसमें समृद्ध भी हैं। पर्वत लगभग 30% क्षेत्र में फैले हुए हैं और ये एक दृश्य सौंदर्य का स्रोत है, यानी पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। नदियों का ये उद्गम स्थल है, यानी सदानीरा नदी जो पेरिनियल रिवर है वो यहाँ निकलती है। इसके अलावा वन और वन्य जीवन का भी स्रोत माने जाते हैं। मैदानों की बात करें तो लगभग तैंतालीस प्रतिशत क्षेत्र जो है वो मैदानी क्षेत्र है और कृषि के लिए इसे सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जो तीसरा भूरूप है वो पठारों का है। तेईस प्रतिशत क्षेत्रों में ये पठारी भूभाग पाए जाते हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि खनिज व धातुओं का ये भंडार है, यानी भारत का जो खनिज पदार्थों का संकेंद्रण है वो आप इन्हीं पठारी क्षेत्र में पाएंगे। भूमि संसाधनों के बाद हम बात करते हैं जल संसाधन की। निश्चित रूप से विशाल आकार विशाल जल संसाधन हमें प्रदान करता है। इनमें विविधता भी है क्योंकि हिमानियों से भी हमें जल की प्राप्ति होती है, धरातली नदियां प्रवाहित होती हैं, भूमिगत जल भारत में काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। इनके स्रोत क्या है? इनका स्रोत है वर्षा। वर्षा वास्तव में सभी प्रकार के जल का आधार है क्योंकि वर्षा का जल ही मिलता है और अलग-अलग माध्यमों में वो एकत्र होता है, यहाँ तक कि वो महासागरों में भी एकत्र होता है। और इस तरह से हमें एक विशाल जलराशि हमारे तीन ओर फैली है और अंतर्स्थलीय क्षेत्रों में भी नदियाँ और झीलें, हिमानियाँ आदि हैं। भारत में औसत वार्षिक वर्षा लगभग 117 सेंटीमीटर होती है, आ, लेकिन इसमें भिन्नता भी है वितरण की, क्योंकि वर्षा की एक ज़्यादा जो मात्रा है वो मानसूनी ऋतु में ही मिलती है, जबकि शेष महीने जो हैं वो लगभग शुष्क होते हैं।
पृष्ठीय जल के लिए नदियाँ प्रमुख स्रोत हैं और अगर हम सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र की बात करें तो कुल धरातली जल का लगभग 60 प्रतिशत इन तीन प्रमुख नदियों और उनकी सहायक नदियों के द्वारा प्रवाहित होता है। लगभग 70 प्रतिशत से ज़्यादा जनसंख्या अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भूमिगत जल का प्रयोग करती है, जिसको हम नलकूप के द्वारा या ट्यूबवेल के द्वारा हम प्रयोग करते हैं। अब भारत की भूजल क्षमता की बात करें, जो कि अगर पुनर्भरण योग्य भूजल क्षमता की बात करें, वो लगभग चार सौ चौंतीस अरब घन मीटर है, यानी एक बड़ी मात्रा हमारे पास उपलब्ध है। जल संसाधनों से आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं खनिज संसाधनों की, जो कि अजैविक संसाधन है। पुनः यहाँ पर विशाल आकार की बात आती है कि इतने विशाल आकार में हम बहुत सारे खनिजों के भंडार को पाते हैं, अतः हम इसमें भी समृद्ध हैं। औद्योगिक शक्ति बनने के लिए आवश्यक है कि संसाधनों की उपलब्धता हो, और यही कारण है कि भारत में तेज़ी से हम जो औद्योगिकरण देखते हैं वो इन कच्चे माल की उपलब्धता के कारण ही संभव हो पाता है। अगर प्रमुख खनिजों की बात करें भारत में तो लौह अयस्क, कोयला, खनिज तेल, बॉक्साइट और रेडियोधर्मी पदार्थ के अलावा अभ्रक प्रमुखता से पाया जाता है और इनमें भी वितरण की भिन्नता है। इनका जो बृहद संकेंद्रण है वो झारखंड, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में पाया जाता है। कोयला निक्षेप का लगभग तीन चौथाई हिस्सा आपको यहीं देखने को मिलेगा। तो लगभग जो पठारी क्षेत्र है वहाँ हम प्रमुख रूप से खनिजों का संकेंद्रण पाते हैं। तो ये तो बात थी कि कैसे भारत में हम जैविक और अजैविक संसाधनों का और उनके अंतर्गत जो उनके कई सारे उपवर्ग हैं या जो संसाधन हैं उनका हम कैसे वितरण को देख पाते हैं। लेकिन आखिर संसाधन को हम प्रयोग कैसे करें, संसाधन का हम उपयोग कैसे करते हैं? संसाधन की उपयोग की जो प्रक्रिया है वो कोई नई प्रक्रिया नहीं है, वो प्राचीन काल से ही है, लेकिन उसके प्रयोग की तकनीक बदलती रही। अगर प्राचीन काल में आप देखें तो हो सकता है जल संसाधन को प्रयोग करने के लिए नदियाँ या, या कुएँ थे या जलाशय थे, लेकिन आज हम क्या कैसे प्रयोग करते हैं? आज हम ट्यूबवेल के द्वारा लगभग 300 से 400 फीट की गहराई में भी हम नलकूप को खोदकर और बिजली से चलने वाले पंप की सहायता से पानी को निकालते हैं। यानी संसाधन तो वही रहा, संसाधन तो अभी भी जल है, लेकिन उसके उपयोग या उसके प्रयोग की प्रक्रिया बदल गई है। और इस प्रयोग में या इस संसाधन निर्माण की प्रक्रिया में मनुष्य प्रमुख भूमिका निभाता है, क्योंकि वही तकनीकी का निर्माण करता है।
इसीलिए हम संसाधनों के निर्माण में एक क्रमिक विकास की प्रक्रिया देखते हैं, यानी हर कालखंड में कुछ नया जुड़ जाता है पिछली उपलब्ध तकनीक में, या हो सकता है कोई नई तकनीक ही कभी आ, खोजी गई हो। लेकिन अगर आप सोचें कि क्या इन संसाधनों के बिना हम प्रगति कर सकते हैं, केवल हमारे पास तकनीक है, संसाधन नहीं है। वास्तव में तकनीक और संसाधन एक दूसरे के लिए पूरक हैं और इन दोनों के मध्य जो संबंध है वो वो मनुष्य ही बनाता है, यानी मनुष्य तकनीक का निर्माण करता है और मनुष्य ही इनका उपयोग करता है। तो यहाँ पर संस्कृत की भी भूमिका प्रभावी हो जाती है, क्योंकि संस्कृत ही कहीं पर तकनीकी विकास को निर्धारित करती है। यानी अगर हम सांस्कृतिक रूप से हम विकसित होकर हम आगे बढ़ते हैं, हमारी सभ्यता का विकास होता है, तो हम नए-नए उपकरणों, मशीनों का प्रयोग करते हैं, हम परिवहन व संचार के साधनों का प्रयोग करते हैं। क्योंकि संसाधन की अगर आप देखें, अगर आप देखें कि जो कच्चा माल है वो हो सकता है मध्य भारत के किसी राज्य में संकेंद्रित है, लेकिन उससे जुड़ा हुआ जो उद्योग है वो भारत के दक्षिणतम बिंदु में भी या भारत के पश्चिमी हिस्से में भी स्थापित हो सकता है। तो यहाँ पर परिवहन और संचार के साधन प्रभावी भूमिका निभाते हैं। इसके साथ एक और भी चीज़ आप देखेंगे, वो है सांस्कृतिक संसाधनों की जब हम बात करते हैं तो उसके अंतर्गत हम तकनीकी विकास की बात करते हैं, मानवीय कौशल के निर्माण की, यानी इसको हम ह्यूमन रिसोर्स कहते हैं, मानव संसाधन बोलते हैं, हम उसकी बात करते हैं। क्योंकि तकनीक विकसित हुई तो उन तकनीकों के प्रयोग के लिए उचित मानव संसाधन या उचित कौशलपूर्ण मनुष्य के निर्माण की बात आई, तो ये सांस्कृतिक संसाधन के अंतर्गत ही आता है। यानी उपकरण और मशीनें हैं, लेकिन उनको प्रयोग करने वाला एक कुशल कारीगर या कुशल कार्मिक चाहिए। परिवहन और संचार के साधन तो विकसित हैं, उनको विकसित करने के लिए भी मानव संसाधन चाहिए और उनको प्रयोग करने के लिए भी चाहिए। साथ ही प्रबंधन तो मानव संसाधन का आधार है ही, क्योंकि किसी भी उद्योग या किसी भी संसाधन को प्रयोग करने के लिए अगर हम कोई संरचना बनाते हैं, उसके लिए उचित प्रबंधन की आवश्यकता होती है, तो यहाँ पर मानव संसाधन प्रभावी होता है। सामूहिक सहयोग की भावना भी जब होती है तब भी हम इन संसाधनों का उचित उपयोग कर पाते हैं। जब हम दुग्ध क्रांति की बात कर रहे थे तो मैंने कोऑपरेटिव डेवलपमेंट की बात की। भारत में दुग्ध क्रांति वास्तव में सफल इसीलिए रही क्योंकि जो सहकारी क्षेत्र है उसने बड़ी तेज़ी से प्रगति किया। आप बड़े सारे सहकारी उद्योगों को देखें जो कि आज दुग्ध क्रांति का एक तरह से पर्याय बन चुके हैं, वो आप अपने आसपास के क्षेत्रों में भी खोज कर सकते हैं या कई बार खबरों में भी आता है। तो कोऑपरेटिव के द्वारा हम सामूहिक सहयोग की बात करते हैं ताकि जो वितरण की विसंगतियाँ हैं उन्हें कम किया जा सके। इसके अलावा बौद्धिक कार्य है, शिक्षा प्रशिक्षण है, यानी ट्रेनिंग की बात करें, ये सब भी सांस्कृतिक संसाधन के अंतर्गत आते हैं। और स्वास्थ्य तो निश्चित रूप से एक प्रमुख सांस्कृतिक संसाधन है, क्योंकि अगर हम स्वस्थ नहीं हैं तो हम वास्तव में उपलब्ध संसाधन और तकनीक का भी उचित प्रयोग नहीं कर पाएँगे। लेकिन संसाधनों की उपलब्धता और संसाधन को प्रयोग करने की तकनीक के होते हुए भी आ, कई सारी सीमाएँ होती हैं, तो वो हर देश या हर कालखंड में होती हैं। तो भारत में भी आ, इसके उपयोग की सीमाएँ हैं, लेकिन इन सीमाओं के बावजूद भी हम बहुत सारी प्रगति को देखते हैं या ये भी देखते हैं कि कैसे कार्य कर रहा है। जैसे अगर आप देखें तो जो प्राकृतिक संसाधन है वो राष्ट्र विकास में महत्वपूर्ण भूमिका तो निभाते ही हैं, क्योंकि तकनीकी विकास के साथ साथ एक बड़ी संख्या की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आवश्यक हो जाता है कि हम तेज़ी के साथ इन संसाधनों का प्रयोग करें और राष्ट्र को प्रगति की ओर के बढ़ाएँ ताकि मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। अब अगर आप भारत को देखें तो ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा कृषि आधारित राष्ट्र है। जैसे हम हमेशा कहते हैं कि एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है, साथ ही डाइवर्सिटी है। डाइवर्सिटी क्यों है? क्योंकि भौगोलिक विविधता है, जलवायु विविधता है, तो वो हमें विविधता सब लगभग यहाँ पर पाए जाने में सभी रूपों में देखने को मिलती है। दूसरी ओर हम खनिज संपदा की बात करते हैं तो उसके द्वारा हम औद्योगिक विकास की बात करते हैं, क्योंकि अगर खनिज उपलब्ध है तभी औद्योगिक विकास संभव होगा। साथ ही संसाधनों के उपयोग के स्वरूप को निर्धारित करने वाली जनसंख्या भी एक प्रमुख संसाधन है। अगर आप देखें कि मान लीजिए किसी भी देश में बहुत ज़्यादा संसाधन उपलब्ध है, लेकिन वहाँ उतनी जनसंख्या नहीं है, तो ना तो मांग होगी और ना ही उस मांग को पूरा करने के लिए उपयुक्त कौशल होगा। तो इसलिए बढ़ती जनसंख्या या एक वृद्ध जनसंख्या भी एक संसाधन है, लेकिन बढ़ती जनसंख्या मांग को भी बढ़ाती है। और यहाँ से एक समस्या उपलब्ध शुरू होती है कि जितनी ज़्यादा मांग बढ़ती है उतना ही ज़्यादा हम संसाधनों का उपयोग भी करते हैं, संसाधन उपयोग में वृद्धि भी होती है, तो कहीं ना कहीं इसके दुरुपयोग की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं। अब इससे होता क्या है, अगर हम संसाधनों का अत्यधिक दोहन कर रहे हैं तो फिर बहुत सारी पर्यावरणीय समस्याएँ शुरू होती हैं, असंतुलन में वृद्धि होती है। हम संसाधन के उपयोग से अधिकतम उत्पादन या अधिकतम लाभ का के उद्देश्य से इनका अत्यधिक दोहन करने लगते हैं। इसके अलावा चाहे वो मृदा अपरदन हो, चाहे वो वनों का नाश हो या अतिचराई हो, ये भी इन संसाधनों पर प्रभाव डालते हैं। कुछ और भी कारक हैं जो कि संसाधनों के अनुचित उपयोग की ओर बढ़ाते हैं। जैसे अवैज्ञानिक कृषि है, अगर कहीं पर मान लीजिए ढाल है और उस पर हमने समोच्च रेखी जुताई नहीं की, वहाँ अपरदन ज़्यादा होगा। कृषि क्रांति के पश्चात हम अत्यधिक मात्रा में रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों का प्रयोग कर रहे हैं, अत्यधिक सिंचाई का प्रयोग कर रहे हैं। इसके द्वारा उर्वरता का भी ह्रास हो रहा है, जल भराव हो रहा है, लवणता में वृद्धि जैसी समस्याएँ देखने को मिलती है। तो अत्यधिक दोहन संसाधनों का कई सारी समस्याओं का कारण भी बनता है। फिर से ही आधार बनता है बढ़ती जनसंख्या, क्योंकि जितनी ज़्यादा जनसंख्या होगी उतनी ही ज़्यादा मात्रा में हम संसाधनों का दोहन करेंगे और इससे क्या होगा कि संसाधन समाप्त होने लगेंगे। यानी संसाधन अगर हम पुनर्नवीकरणीय संसाधनों को या पुनर्भरण योग्य संसाधनों को छोड़ दें तो जो कई सारे जैविक और अजैविक संसाधन ऐसे हैं जो कि प्रयोग के बाद समाप्त हो सकते हैं। तो अगर इतना का इनका हम अत्यधिक दोहन करेंगे तो कहीं ना कहीं इनकी कमी का भी हमें सामना करना पड़ेगा। अगर हम नदियों को ही देखें, नदियों में हमने बाँध तो बना दिए, अब वहाँ सिल्ट या अवसाद जमा होने लगा तो वहाँ पर हम नदी मार्ग को अवरुद्ध करते हैं। वहीं दूसरी ओर नदी का जो प्रवाह है उसका कुल वार्षिक प्रवाह का केवल हम अड़तीस प्रतिशत भाग ही प्रयोग कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं प्रयोग की कमी और जो प्रयोग कर रहे हैं उसका भी उचित उपयोग हम नहीं कर पा रहे हैं। तो इस तरह से बढ़ती जनसंख्या के कारण संसाधनों पर जो दबाव है वो भी हम बढ़ता हुआ देखते हैं। तो बात आती है कि संसाधनों को हम कैसे संरक्षित करें, यानी विवेकपूर्ण उपयोग की बात आती है, नियोजित उपयोग की बात आती है। यानी जितना संसाधन उपलब्ध है उसको हम वर्तमान आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए तो प्रयोग करें ही, लेकिन उनको हम भविष्य के लिए भी बचा रखें, आने वाली पीढ़ियों के लिए भी बचा रखें। इसीलिए हम बात करते हैं दुरुपयोग को रोकने की, अति उपयोग को रोकने की और उसको रिसाइकल या पुनः उपयोग करने की। बहुत सारे संसाधन आप देखें, खबरों में सुनते होंगे कि वो समाप्त होने के कगार पे पहुँच गए। क्यों? क्योंकि हमने उनका अत्यधिक दोहन कर लिया। तो इसलिए फिर बात आती है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की, यानी सतत पोषणीय विकास की। आज अगर आप देखें तो किसी भी संसाधन का प्रयोग हम जब करते हैं तो कहीं ना कहीं हम सतत पोषणीय विकास की ओर एक बार ज़रूर देखते हैं, क्योंकि विकास और संरक्षण इन दोनों के मध्य एक संतुलन बनाकर चलें ताकि हम अपनी वर्तमान आवश्यकताओं की भी पूर्ति करें और इनको भविष्य के लिए भी बचा के रखें।
यही कारण है कि हम लोगों को जागरूक बनाते हैं कि हम कैसे संसाधनों को बचाएँ। तो इसीलिए संरक्षण की विधियों को भी जानना आवश्यक हो जाता है। तो सबसे पहले क्या है कि हम जागरूक बने, हम ये जानें कि वास्तव में क्यों संसाधनों को बचाना आवश्यक है। जब हम खुद जागरूक होंगे, हम कुछ और लोगों को भी अवेयर करेंगे और उन्हें हम एक तरह से संरक्षण के प्रति अग्रसर कर सकेंगे। वन रोपण भी एक तरीका है। हम वन संसाधनों का बड़ी मात्रा में दोहन करते हैं और उनको पुनः तैयार होने में काफ़ी समय लगता है। तो वन रोपण अगर हम निरंतर करें तो वन मात्रा बढ़ा सकते हैं। पहाड़ी क्षेत्रों में अगर हम सीढ़ीदार खेती करते हैं, समुच्च रेखा के अनुरूप जुताई करते हैं, तो हम अपरदन की मात्रा को हम कम कर सकते हैं। आपने अक्सर देखा होगा पहाड़ी क्षेत्रों में सीढ़ीदार खेती होती है, वो मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए होती है। इसके साथ ही पहाड़ी क्षेत्रों में पहले झूमिंग कृषि है, जिसको हम आ, कहते थे आ, खेत वनों को जलाकर और वहाँ पर खेती की जाती थी। जब वो वन है वो क्षेत्र पुनः अनुपजाऊ होता था तो किसी अन्य क्षेत्र में खेती करने लगते थे। तो इस परंपरा या प्रक्रिया को भी तोड़ा गया है और अब इसकी मात्रा काफ़ी कम है। इसके अलावा अतिचराई और अवनालिका अपरदन पर भी रोकथाम का प्रयास किया गया है। पानी और उस पर भी अगर हम शुद्ध जल की बात करें, उसकी मात्रा कहीं ना कहीं कम होती जा रही है। भले भारत के चारों ओर विशाल जल राशि है, लेकिन वो प्रयोग योग्य कई बार नहीं होती है, विशेषकर अगर कृषि कार्यों में हम बात करें और आंतरिक क्षेत्रों में बात करें। तो इसीलिए हम वर्षा जल को बचाने की बात करते हैं, तो बांधों के निर्माण की बात करते हैं नदियों में। इसके अलावा हम ड्रिप इरिगेशन और हम बात करते हैं स्प्रिंकलर इरिगेशन की, ताकि कम पानी से ज़्यादा हम सिंचाई कर सकें। साथ ही औद्योगिक व घरेलू उपयोग के लिए हम जल के पुनः चक्रण की बात करते हैं, यानी पानी को एक बार हम प्रयोग करें, उसको पुनः चक्रीय प्रयोग करते हुए उसको हम औद्योगिक उत्पादन में हम प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से कई सारी विधियों के प्रयोग से भी हम संसाधनों का संरक्षण तो कर सकते हैं। इसके अलावा जो अनि अनवीकरणीय होने वाले संसाधन हैं, उनको हम और भी ज़्यादा बचाकर प्रयोग करने की आवश्यकता है, उनको संरक्षित करने की आवश्यकता है। साथ ही तकनीक की एक प्रमुख भूमिका होती है। अगर हम किसी संसाधन का प्रयोग कर रहे हैं तो उसके उपयोग के लिए उचित और अच्छी तकनीक का प्रयोग करें, जिससे जितनी मात्रा में हम संसाधन का प्रयोग करें उसके अनुरूप ही हमें आ, उसकी उत्पादकता या उपयोगिता मिल पाए। इससे हम कम मात्रा में संसाधनों का प्रयोग कर आगे के लिए बचा सकते हैं। खनिज संसाधनों के पुनःचक्रण की बात होती है, आ, हम अल्टरनेटिव ऑप्शंस की बात करते हैं। मान लीजिए कोई ऐसा संसाधन है जो कि समाप्त हो सकता है, तो हम कोशिश करें कि उसकी जगह पर कोई ऐसा संसाधन प्रयोग करें जिसका पुनःचक्रण संभव हो। तो हम अल्टरनेटिव ऑप्शंस की बात करते हैं। यही कारण रहा है कि ऊर्जा के पारंपरिक स्रोतों को हम संरक्षित हमने किया, यानी थर्मल और हाइडल पावर की बात करें, मुख्य रूप से अगर हम ताप विद्युत की बात करें तो कोयले के द्वारा या फिर हम विद्युत उत्पादन करते थे, जिसकी मात्रा धीरे धीरे कम की गई और जो गैर परंपरागत स्रोत हैं, जल का भी, जल ऊर्जा या हाइडल पावर की हम बात करें तो उसका हम बड़ी मात्रा में प्रयोग करते हैं। इसके अलावा जो अन्य गैर परंपरागत स्रोत हैं जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, उनको विकसित करने की बात करते हैं। आज अगर हम सौर ऊर्जा की बात करें तो आप किधर भी निकलें आपको कहीं ना कहीं एक कोई सौर ऊर्जा का प्रयोग करते हुआ एक दिख ही जाएगा। घरों के ऊपर आप देखें तो शीट लगी हुई है। बड़े मात्रा में औद्योगिक रूप से इनका उत्पादन किया जा रहा है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और कई ऐसे राज्य हैं जहाँ पर आ, आ, हम बड़े क्षेत्र में सौर ऊर्जा उत्पादन हम देख रहे होते हैं। तो इस तरह से संसाधनों के संरक्षण की बहुत सारी विधियाँ प्रयोग करके हम इन्हें भविष्य के लिए बचा सकते हैं। तो अब बात आती है कि हम संरक्षण की दिशा में प्रयास तो कर रहे हैं, लेकिन क्या नीतिगत उपाय भी किए गए हैं? तो निश्चित रूप से बहुत सारी नीतियाँ और कार्यक्रम इस दिशा में बनाई गई हैं। विशेष रूप से वन एवं पर्यावरण मंत्रालय 1980 में बनाया गया और अब सभी राज्यों में यह मंत्रालय है जो कि वन और पर्यावरण को संरक्षण प्रदान करने का और इस दिशा में आवश्यक नीतियाँ बनाने का कार्य करता है। 1950 में राष्ट्रीय वन नीति बनाई गई जो कि वनों के संरक्षण, सुरक्षा एवं विकास हेतु बनी। 1988 में इसे संशोधित किया गया। हरित क्षेत्र को बढ़ाने, जलाऊ लकड़ी का उत्पादन व उसकी आपूर्ति तथा सामाजिक वानिकी को इस नीति में प्रोत्साहित किया गया है। इसके अलावा राष्ट्रीय भूमि उपयोग बोर्ड उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित हुआ। उन्नीस सौ सतासी में राष्ट्रीय जल नीति बनी, 1990 में राष्ट्रीय खनिज नीति बनी और इस तरह से कई सारे नीतिगत उपाय किए गए। वर्तमान में भी आप देखें तो सतत वाही कृषि तकनीक यानी सस्टेनेबल एग्रीकल्चर टेक्निक्स की बात की गई, ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ाने की बात की जा रही है। तो ये कई सारी नीतियाँ और कार्यक्रम चलाए गए इन्हें संरक्षित करने के लिए। तो शिक्षार्थियों, आज के इस कार्यक्रम में हमने संसाधन के अर्थ और महत्व को जाना, हमने इससे वर्गीकृत करना जाना, साथ ही हमने जैविक और अजैविक संसाधनों के वितरण की बात की, साथ ही हमने संसाधनों के उपयोग के बारे में बात की और ये भी जानने की कोशिश की कि कौन से संरक्षण के उपाय और नीतियाँ हम इन संसाधनों के लिए प्रयोग कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ कि आज के इस कार्यक्रम से आपको उपयोगी जानकारी मिली होगी। ऐसे ही कार्यक्रमों के साथ हम पुनः आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।